हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम सेक्शन 21 to section 25 of negotiable instrument act को समझेंगे। इससे पहले हमने सेक्शन ट्वेंटी तक समझ लिया। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो उनको ज़रूर देखिएगा। अब हम आते हैं सेक्शन 21 के ऊपर। सेक्शन 21 जो है वो तीन टर्म्स के बारे में बात करता है। तो हम बेयर एक्ट के अंदर देखते हैं कि वो क्या टर्म्स हैं। तीन टर्म्स हैं, at sight, on presentment, after sight. ये जो दोनों टर्म्स हैं इनका मीनिंग सेम है और इसका मीनिंग अलग है। एट साइट, ऑन प्रेजेंटमेंट मतलब कि ऑन डिमांड की जैसे अगर आपने 10 तारीख को जाके पेमेंट मांगी तो ये क्या है, जिस दिन आपने पेमेंट मांगी तभी उसको उसकी पेमेंट करनी होगी। ऑन डिमांड का मतलब ये है। और आफ्टर साइट मतलब कि जैसे आपने 10 तारीख को जाके पेमेंट मांगी फिर उसको वो एक्सेप्ट करेगा, जैसे नेक्स्ट डे उसने उसको एक्सेप्ट किया तो उसका वहाँ से ग्रेस डेज का पीरियड स्टार्ट होगा काउंट होने के लिए। तो एट साइट अगर वर्ड यूज हो रहा है या ऑन प्रेजेंटमेंट यूज हो रहा है तो मतलब ऑन डिमांड है। आफ्टर साइट मतलब जिस दिन वो उसको एक्सेप्ट करेगा। अगर हम यहाँ पे लैंग्वेज पढ़े तो क्या बोलते हैं, in a promissory note और bill of exchange the expression at sight and on presentment दोनों का मतलब क्या है, ऑन डिमांड। दोनों का ही मतलब क्या है, ऑन डिमांड। और जो एक्सप्रेशन आफ्टर साइट है means in a promissory note, promissory note में उसका मतलब क्या है, आफ्टर प्रेजेंटमेंट फॉर साइट, जिस दिन आपने उसको प्रेजेंटमेंट फॉर साइट किया है। और बिल ऑफ एक्सचेंज का मतलब क्या है, आफ्टर एक्सेप्टेंस, जिस दिन आपने उसको एक्सेप्ट किया है। और नोटिंग फॉर नॉन एक्सेप्टेंस, या फिर आपने नॉन एक्सेप्टेंस की नोटिंग कराई है। और प्रोटेस्ट फॉर नॉन एक्सेप्टेंस, या फिर जिस दिन नॉन एक्सेप्टेंस के लिए प्रोटेस्ट किया है, तो वो क्या होगा, आफ्टर साइट होगा। और एट साइट और ऑन प्रेजेंटमेंट मतलब क्या होगा, ऑन डिमांड। तो ये तीन टर्म्स थी। उसके बाद आता है मैच्योरिटी। मैच्योरिटी का मतलब क्या हमें वर्ड से पता चल रहा है, जिस दिन भी उस बिल ऑफ एक्सचेंज या प्रोमिसरी नोट की पेमेंट ड्यू होगी उसको हम क्या बोलेंगे, मैच्योरिटी। क्या बोलते हैं, the maturity of promissory note और bill of exchange is a date at which it falls due. जिस दिन भी उसकी पेमेंट ड्यू हो रही है वो दिन क्या कहलाएगा, मैच्योरिटी का डे कहलाएगा। देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पे, डेज ऑफ ग्रेस की बात करता है। इसका मतलब क्या होता है कि हर एक प्रोमिसरी नोट और हर एक bill of exchange which is not express to be payable on demand, कौन सा जो पेबल ऑन डिमांड नहीं है उसके अलावा दूसरा, या फिर एट साइट जिसका मतलब अभी हमने समझा सेम होता है, और ऑन प्रेजेंटमेंट, ये तीनों ही वर्ड एक है, ऑन डिमांड, एट साइट और प्रेजेंटमेंट। इसके अलावा की बात कर रहा है, क्या बोल रहा है कि एवरी प्रोमिसरी नोट और bill of exchange which is not express to be payable on demand at sight और on presentment is at maturity on third day after the day on which it is express to be payable.
तो वो कब पे, पेबल होगा? जिस दिन आ, तीन दिन बाद। क्या बोल रहा है कि presentment is at maturity on third day after the day on which it is express to be payable. जैसे अगर वो दस तारीख को पेबल था, दस जनवरी 2021 को पेबल था, तो उसकी पेमेंट यहाँ नहीं होगी, उसकी पेमेंट होगी इसके तीन दिन बाद, तेरह एक दो हज़ार इक्कीस, इसके तीन दिन बाद इसकी पेमेंट दी जाएगी। तो यही बात डेज ऑफ ग्रेस के अंदर कह रहा है कि कोई भी जब मेच्योरिटी डेट होती है उसके अंदर क्या किया जाता है, थ्री डेज, थ्री डेज दिए जाते हैं, एक्स्ट्रा ऐड किए जाते हैं, जिनको हम बोलते हैं डेज ऑफ ग्रेस की इसके अंदर उसको उसकी जो तीसरे दिन है उसको उसकी उसमें पेमेंट करनी है। तो यही बात हमें सेक्शन 22 में बोली गई। फिर आता है सेक्शन 23। सेक्शन 23 बोलता है कैलकुलेटिंग मैच्योरिटी ऑफ बिल और note payable so many months after date और साइट। क्या बोल रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, कैलकुलेशन कर रहे हैं किसकी, मैच्योरिटी की ऑफ बिल और नोट, प्रोमिसरी नोट की बात हो रही है और बिल की बात हो रही है, पेबल सो मैनी मंथ्स, जो कब है payable, so many months after date और साइट की जिस दिन भी उसकी डेट थी या जब भी उसको शो किया उसके कुछ टाइम बाद, जैसे थ्री मंथ्स बाद या फोर मंथ्स बाद, इस तरीके से वो पेबल है जिस दिन उसकी डेट थी या फिर जिस दिन उसको दिखाया गया था। तो उसकी जो कैलकुलेशन है, ये जो three months, four months, five months, इसकी कैलकुलेशन किस तरीके से होगी। तो in calculating date at which a promissory note और bill of exchange made payable at stated number of months after date और आफ्टर साइट और आफ्टर सर्टेन इवेंट, किस किस की बात हो रही है, payable at stated number of months after date, after sight, after certain event. Certain event जैसे हो सकता है कि कोई भी सर्टेन इवेंट हो सकता है जो होगा ही होगा, जैसे किसी व्यक्ति की डेथ है तो उसके बाद जो है बोल, जैसे मैंने बोला कि जब इस व्यक्ति की डेथ हो जाएगी उसके तीन महीने के बाद आप मुझे इसकी पेमेंट कर देना या ये ड्यू हो जाएगा। तो इस तरीके ऐसे कि इसके अंदर ये आफ्टर साइट की जिस दिन मैं आपको ये इंस्ट्रूमेंट दिखाऊंगा उसके तीन महीने बाद या इस डेट के तीन महीने बाद, तो ये जो तीन महीने का पीरियड है किस तरीके से कैलकुलेट करे होगा उसके बारे में बात कर रहा है। Is at maturity the period stated shall be held to terminate on the day of the month which correspond with the day. क्या बोल रहा है कि day of the month which correspond with the day on which the instrument is dated. जैसे मान लीजिए मेरा जो इंस्ट्रूमेंट था वो एक ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस का डेटेड था, ठीक है, इसके आफ्टर थ्री मंथ्स का पीरियड दिया गया कि ये ड्यू हो जाएगा, तो corresponding day of on which the corresponding day of month, मतलब जैसे मान लीजिए तीन महीने थे तो तीन महीने कब होंगे, चौथा महीना आएगा, इसका कॉरस्पॉन्डिंग डे, कॉरस्पॉन्डिंग डे कौन सा होगा, ग्यारह तारीख। सीधा ये बात होगी कि कॉरस्पॉन्डिंग डे, यहाँ पे हम इसको ऐसे तीन महीने डेज कैलकुलेट करके नहीं करेंगे, सीधा हम जाएंगे उस मंथ के अंदर उसकी जो भी कॉरस्पॉन्डिंग डेट होगी इससे उस पे जो है हमारा तीन महीने का पीरियड खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ से हम days of grace three days के कैलकुलेट करेंगे जो कि फोर्टीन फोर दो हज़ार इक्कीस हो जाएगा।
Of the month which correspond with the day on which the instrument is dated, presented for acceptance or sight or noted for non-acceptance or protested for non-acceptance और the event happens, जो कि एक अनसर्टेन इवेंट था, जैसे कि वो जिस दिन हुआ उसके बाद, where the instrument is bill of exchange made payable at stated number of months after sight and has been accepted for honour with the day on which it was so accepted. If the month in which the period would be terminate has no corresponding day. अब बता रहा है, मान लीजिए कि <clears throat> जैसे, अ, एक जनवरी को या जैसे इकतीस ज-, तीस जनवरी को जो है हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है वो बनाया गया, उसका बोला गया कि एक महीने बाद जो है इसकी पेमेंट करनी होगी, वन मंथ बाद। अब जो इसके बाद का वन मंथ होगा, तो अगर हम अभी जो मैंने सिखाया उसके हिसाब से तो जो कॉरस्पॉन्डिंग डेट होगी अगले मंथ की, मतलब कि जो फरवरी की कॉरस्पॉन्डिंग डेट होगी 2021 की, वो तो हो जाएगी 30 फरवरी। 30 फरवरी तो एग्जिस्ट नहीं करता। तो बोला जब इस तरीके की सिचुएशन आएगी जब वो डे ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो ऐसे केस में जो भी उस महीने का आखिरी दिन होगा उसको हम ले लेंगे। तो यहाँ पे हमारी डेट क्या आ जाएगी, 28 फरवरी 2021। If the month in which the period would terminate has no corresponding day, कि कोई corresponding day है ही नहीं, the period shall be, uh, held to terminate on the last day of such month. तो उस महीने का जो भी आखिरी दिन होगा उस दिन वो, uh, मान लिया जाएगा कि टर्मिनेट हो गया। ठीक है, अब इसमें इलस्ट्रेशन दिया है। A negotiable instrument dated 29 January 1878 is made, is made payable at 1 month after date. की जैसे सेम जैसे मैंने एग्जांपल दिया, the instrument is at maturity on third day after the 28 February. तो 28 फरवरी को जो है आपका वो मैच्योर हो जाएगा। इसके बाद के 3 दिन इसके अंदर आप ग्रेस डेज ऐड कर देंगे। तो 3 दिन बाद, अ, मा-, जो 3 मार्च होगा वहां पे आपका ये पेबल हो जाएगा। ऐसी a negotiable instrument dated 30 अगस्त का अगर है, is made payable 3 months after date, the instrument is at maturity on 3 December. कैसे? जो बिल्कुल आया आप 30 अगस्त को, 30 अगस्त, अ, 2000 कितना लिया, 1878 दे रखा है। तो 1878 के आप कितने टाइम बाद आएंगे, कितने महीने दिए, 3 मंथ्स दिए हैं। तो 9 10 11 महीने पे आए, 11 महीने की आखिरी तारीख पे आ गए आप, 30 तारीख पे आ गए। Is at maturity on the third, third December. तो अब यहाँ से आप इसके अंदर 3 दिन ऐड कर लोगे और आपके आ जाएगा 3 दिसंबर। ठीक है, फिर अब प्रॉमिसरी नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज डेटेड 31 अगस्त का बनाया गया, made payable 3 months after date, the instrument is at maturity on 3 December. तो यहाँ पे भी जो मेच्योरिटी है उसकी क्या हो जाएगी, 3 दिसंबर हो जाएगी।
मतलब इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? यहाँ पे देखो आपने किस कब बनाया, थर्टी अगस्त को बनाया तो थर्टी नवंबर पे आप आ गए। लेकिन अब आपने थर्टी फर्स्ट अगस्त को बनाया, थर्टी फर्स्ट नवंबर तो एग्जिस्ट नहीं करता, तो यहाँ पे जो जो हमने आखिरी बात पढ़ी थी कि अगर वो दिन एग्जिस्ट नहीं करता, वो कॉरस्पॉन्डिंग डे एग्जिस्ट नहीं करता, तो उस मंथ की जो भी आखिरी डे होगा उसको हम मान लेंगे। तो यहाँ पे थर्टी नवंबर आ गया, थर्टी नवंबर के अंदर आप थ्री डेज ऐड कर दोगे तो आपका थर्ड दिसंबर आ जाएगा। उसके बाद आते हैं हम सेक्शन ट्वेंटी फोर के ऊपर। अब हम क्या कर रहे हैं, कैलकुलेटिंग मेच्योरिटी ऑफ बिल और note payable so many days after date of sight. वहां पे हमने किसकी बात की थी, मंथ्स की बात की थी। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, डेज की बात कर रहे हैं। तो डेज सिंपल है, मान लीजिए उसने आपको बोला सिक्सटी डेज बाद होगा, तो सीधा जो दिन है उससे सिक्सटी डेज ऐड कीजिए तो आपका वो डे आ जाएगा, उसके अंदर थ्री डेज ग्रेस के ऐड कर दीजिए, आपकी मेच्योरिटी डेट आ गई। क्या बोल रहा है, in calculating the day at which a promissory note or bill of exchange made payable at a certain number of days after date, after sight or after certain event is at maturity, the day of the date of presentment for acceptance or sight or of protest for non-acceptance or on which the event happens shall be excluded. अच्छा, ये बता रहा है कि जैसे, अ, जो डे है, जैसे मान लीजिए आपने, अ, एक जनवरी को आपका, अ, वो ड्यू हुआ, तो इसके अंदर आपने थ्री डेज ग्रेस के ऐड किए, तो थ्री डेज अगर आप ग्रेस के ऐड कर रहे हो तो वो चार जनवरी, अ, दो हज़ार इक्कीस आ जाएगा। लेकिन अगर आप इन डेज़ को देखोगे तो ये कितने दिन हो जाएंगे, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, ये तो चार दिन हो गए। तो इसने बोला ये वाला जो डे है जिस दिन वो आ रहा है, जो भी वो डेट आ रही है मैच्योरिटी की, उस दिन को एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। तो ये जो है तीन दिन कैलकुलेट किए जाएंगे। यही बोल रहे हैं शैल बी एक्सक्लूडेड कि आफ्टर the date और आफ्टर साइट और after certain event is maturity, the day of the date और of the presentment for acceptance और sight of protest for non acceptance और which the event happens shall be excluded. तो वो जो दिन है उसको क्या कर दिया जाएगा, एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। फिर बोल रहे हैं when day of maturity is a holiday. अब मान लीजिए कि जिस दिन मैच्योर हुआ इंस्ट्रूमेंट वो दिन क्या है, एक हॉलीडे है। हॉलीडे जैसे संडे हो गया या गस्टेड ऑफ और कोई छुट्टी हो गई, अगर ऐसा दिन है तो उस केस में क्या होगा, when the day on which the promissory note और bill of exchange is at maturity is public holiday, the instrument shall be deemed to be due on the next preceding business day. अगर एक जैसे जनवरी को वो ड्यू हुआ तो इसका जो अगला दिन होगा दो, और अगर ये संडे हुआ या कोई पब्लिक हॉलीडे हुई तो दो जनवरी को वो मान लिया जाएगा कि वो ड्यू हुआ है। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दे रहा है कि जो पब्लिक हॉलीडे है include Sunday and any other day declare by the central government by notification in the official gazette. ये गजट में निकाला गया कि वो पब्लिक हॉलीडे है या संडे है तो उसको हम पब्लिक हॉलीडे ही बोल देते हैं। तो यहाँ तक हमने, अ, सेक्शन 21 टू सेक्शन 25 समझा एन आई एक्ट का। मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ आया। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा और जिसको भी ये टॉपिक देखना होगा उसके साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।